आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट और लटपटी सी सोयाबीन की सब्जी। ये सब्जी बच्चों को बहुत पसंद आती है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? मेरी किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही डिलीशियस और सिंपल सी सब्जी। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगेगी, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा। मैंने सोयाबीन को आधे घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। अब मैं इसे बॉईल करूँगी। मैंने पानी लिया है, उसमें एक चम्मच नमक का ऐड किया है। अब मैं इसमें भीगी हुई सोयाबीन ऐड करूँगी। आप चाहें तो डायरेक्ट भी सोयाबीन इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसका जो एक्स्ट्रा झाग होगा हमें उसे स्ट्रेन करना है। इस पानी में मैं एक से दो बॉईल आने दूँगी। आप चाहें तो बड़े साइज़ की सोयाबीन ले सकते हैं, मैंने ये मिनी साइज़ के लिए है। अब मैं इस पानी को स्ट्रेन कर लूँगी और एक बार मैं इसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लूँगी। अब हम इस सोयाबीन को मैरिनेट करेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। इसमें ऐड करूँगी मैं मिक्स मसाले, धनिया, हल्दी, मिर्च और जीरा पाउडर। आप चाहें तो इसी टाइम पे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दही और इसे हम आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रख देंगे। इससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने गैस में एक कढ़ाई को रखा है, उसमें मस्टर्ड ऑयल ऐड किया है। हम इसमें ऐड करेंगे जीरा, दालचीनी की पत्तियाँ, दालचीनी स्टिक, एक चक्री फूल, एक मोटी इलायची। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज। मैंने इसको बारीक कट किया है और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। जब तक प्याज भुन रहा है मैं अदरक लहसुन का पेस्ट बना लूँगी। आप चाहें तो इसे सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं, लेकिन मैं इसे ग्राइंड करूँगी। ये थोड़ा सा कम है तो मैं इसमें आधी गिलास पानी का ऐड करूँगी छोटे गिलास से। इसे मैंने दरदरा सा पीस लिया है और इसी इसी जार में मैंने टमाटर ऐड किए हैं। इसकी मैं प्यूरी बना दूँगी। टमाटर हमें रफली चॉप करने हैं। और अब मैं चेक कर लेती हूँ, प्याज भी अच्छे से सौटे हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। मैंने इसमें से दालचीनी की पत्तियाँ निकाल ली हैं। एक कटोरी में मैंने एक बड़े साइज़ का कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर लिया है। इसको मैं ऐड कर दूंगी। इसे पहले डालने से इसमें कलर बहुत ही अच्छा आता है और इस मसाले को मैं अच्छे से भूनूंगी एक से दो मिनट तक ढक के। ये देखिए, इसने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी टमाटर की प्यूरी। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और जो एक्स्ट्रा प्यूरी जार में लगी है उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मैं इसमें डाल दूंगी इसे। और अब हम इस प्यूरी को भी ढक के दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाएंगे।
अब मैं इसमें ऐड करूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। टमाटर ने अच्छे से तेल छोड़ दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी soyabean और इसे मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। मैंने इसमें डालने के लिए ये चौड़े बड़े साइज़ के शिमला मिर्च और प्याज कट किया है। इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं और डाल भी सकते हैं, लेकिन इसमें soyabean और ये बड़े साइज़ के प्याज का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब मैं इसे मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक ढक के पकाऊँगी और बीच बीच में इसे हिलाती रहूँगी। ये देखिए, इसमें बहुत ही अच्छा कलर भी आ रहा है। ये सोयाबीन की सब्ज़ी बच्चों को बहुत ही अच्छी लगती है और ये बहुत हेल्दी भी होती है। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा। अब मैं इसमें, मैंने इसमें एक गिलास पानी का ऐड किया है। आप चाहें तो आप इसी टाइम पे इसे सूखी सब्ज़ी की भी मतलब सर्व कर सकते हैं, लेकिन मेरे बच्चों को थोड़ा सा लटपटी और गाढ़ी सब्ज़ी पसंद है, लस, रस्से वाली, इसलिए मैंने इसमें पानी ऐड किया है और लास्ट, और मैंने इसे पाँच से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाया है। अब मैंने लास्ट में इसमें कस्तूरी मेथी ऐड की है और अब मैं इसे गर्मा गर्म सर्व करूँगी। आप चाहें तो इसे रोटी के साथ, चावल के साथ या पराठों के साथ खा सकते हैं। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you.